सामूहिक विलोपन घटना, mass extinction event की परिभाषा है पृथ्वी पर जैविक वस्तुओं की बड़े पैमाने पर तेज़ी से कमी। सामूहिक विलोपन कई कारणों से हो सकता है। कोई व्यापक भूगर्भीय गतिविधि जैसे कि ज्वालामुखी या एक बड़े उल्का की पृथ्वी से टक्कर। ऐसी प्राकृतिक शक्तियों की वजह से सामूहिक विलुप्ति होने की संभावना बहुत कम है, पर पृथ्वी का भूगर्भीय इतिहास हमें बताता है कि लगभग हर 10 करोड़ वर्षों में ऐसी दुर्घटना की संभावना होती है। वैज्ञानिकों ने पिछले 400 करोड़ वर्षों में पाँच ऐसी प्रमुख सामूहिक विलुप्ति की घटनाओं की पहचान की है और 6.6 करोड़ वर्ष पूर्व आखिरी ऐसी घटना ने भीमसरट dinosaurs को पृथ्वी से विलुप्त कर दिया था। भीमसरट के विलुप्त होने की घटना संभवतः 20 किलोमीटर चौड़े उल्का मीटियोर की पृथ्वी पर गिरने के कारण हुई थी। यह उल्का पृथ्वी पर गिरा था आज के मेक्सिको देश के युकाटान प्रायद्वीप में। इस टक्कर से जो विस्फोट और धूल का बादल उत्पन्न हुआ, वो 100 करोड़ परमाणु बमों के एक साथ फटने के बराबर था। और इस टक्कर के परिणाम स्वरूप पृथ्वी की जलवायु और भोजन उपलब्धि लाखों सालों के लिए बदल गई। ऐसा माना जाता है कि इस टक्कर के कारण पृथ्वी पर 75% जैविक वस्तुएँ विलुप्त हो गईं और कोई भी जीव जो 60 किलो से ज़्यादा वज़न का था, ज़िंदा नहीं रहा। अन्य सामूहिक विलुप्ति की घटनाएँ शायद और ज़्यादा भयंकर थीं, जैसे कि 25 करोड़ वर्ष पूर्व पुराजीवी और मध्यजीवी महाकल्प पैलियोजोइक एंड मीजोजोइक ईरा के बीच घटी सामूहिक विलोपन की दुर्घटना जो शायद भारी ज्वालामुखी गतिविधि और उससे हुए जलवायु परिवर्तन के कारण हुई। इस दुर्घटना ने पिचानवे प्रतिशत से अधिक समुद्री जीवन को विलुप्त कर दिया। इन सामूहिक विलोपन की घटनाओं के कारण जन्मी चरम परिस्थितियों के बावजूद कुछ जैविक वस्तुएँ हमेशा जीवित रहने में कामयाब रही हैं, या तो भूमि या पानी के उन क्षेत्रों में जहाँ सामूहिक विलोपन की घटना का प्रभाव कम रहा, या वहाँ जहाँ प्रजातियाँ बदलती परिस्थितियों के अनुकूल रहने के लिए नए प्रबंधन बनाने में सक्षम रहीं। हम देखते हैं कि एक से तीन करोड़ वर्षों में जब सामूहिक विलुप्ति की घटना का असर समाप्त हो जाता है, जैव विविधता बायोडायवर्सिटी हमेशा वापस लौट आती है, वो भी नई प्रजातियों और उनकी उत्तरजीविता के नए नमूनों के साथ। हालाँकि एक अकेली प्रजाति हमेशा पृथ्वी के अजय बल की दया पर रहती है। जीवन जो पृथ्वी पर लगभग 400 करोड़ सालों से बना हुआ है, अब तक बहुत लचीला और टिकाऊ सिद्ध हुआ है।
आज कुछ अनुसंधान संगठन शोध कर रहे हैं कि भविष्य में सामूहिक विलुप्ति घटना घटने की क्या संभावना है। वे इस तरह की वैश्विक तबाही घटनाओं, Global Catastrophe Incidents के होने के कारकों की सूची बना रहे हैं, जिनमें वो कारक जो पृथ्वी के भौगोलिक अतीत में ऐसी घटनाओं के कारण रहे थे, वे तो सम्मिलित हैं ही, साथ ही नए मानव निर्मित कारक भी शामिल हैं, जैसे कि वैश्विक जलवायु परिवर्तन, परमाणु युद्ध के द्वारा विनाश और जीव विज्ञान आधारित विषाणु आक्रमण, बायो इंजीनियर्ड वायरस अटैक्स। आज हम समय पर पता लगाने की कोशिश कर सकते हैं कि क्या कोई क्षुद्रग्रह, एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकराने की संभावना तो नहीं रखता। हम पृथ्वी पर हो रही भूगर्भीय गतिविधि के डाटा का विश्लेषण कर जानने की कोशिश कर सकते हैं कि क्या हम किसी संभावित ज्वालामुखी या भूकंप के खतरे का सामना तो नहीं कर रहे। आज हम यह भी कोशिश कर सकते हैं कि हम ऐसा सुनिश्चित कर पाएं कि हम पर आने वाली किसी भी ऐसी असाधारण घटना की चेतावनी हमें समय पर मिले और हम उसके लिए तैयार हों। परंतु हम सबको यह जिम्मेदारी भी लेनी पड़ेगी कि हम एक प्रजाति के रूप में पृथ्वी पर अगली सामूहिक विलुप्ति का कारण न बन जाएं। उदाहरणतः जलवायु परिवर्तन के कारण वैश्विक औसत तापमान में हुई एक डिग्री की वृद्धि ने ध्रुवीय बर्फ की टोपियों में भारी कमी कर दी है। समुद्र का स्तर बढ़ गया है और प्रवाल भित्तीय प्रणालियां, कोरल रीफ सिस्टम्स, जैसे ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर रीफ का बड़े पैमाने पर विनाश हुआ है। अगर वैश्विक तापमान बढ़ता गया और अगले कुछ दशकों में यह दो डिग्री बढ़ गया तो जलवायु परिवर्तन स्थायी हो सकता है और इस कारण बड़े पैमाने पर अप्रत्याशित श्रृंखला प्रतिक्रियाएं, अनप्रेडिक्टेबल चेन रिएक्शंस शुरू हो सकते हैं। आखिरकार पृथ्वी पर घटित सभी सामूहिक विलोपन की घटनाएं हमेशा वैश्विक तापमान में परिवर्तन के साथ हाथ में हाथ डाल हुई हैं।